डियर स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग. मैं पीयूष कुमार त्रिपाठी स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने YouTube channel SCSedupoint पर। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि इस समय हमारी क्लास कक्षा दस सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस को लेकर चल रही है, जिसमें हम लोगों ने पहले अध्याय यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय और उसके कारणों का अध्ययन कर लिया है और अब हम लोग भारत में राष्ट्रवाद का उदय पढ़ने वाले हैं। तो भारत में राष्ट्रवाद के उदय से पहले सर्वप्रथम आज मैं आपको हमारी पृथ्वी और उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य तथा पृथ्वी पर उपस्थित हमारे एक प्यारे देश भारत के बारे में महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी दूंगा, जिनसे आप परिचित हो जाएंगे और आपकी आगे की राह आसान हो जाएगी और आप आगे के अध्यायों को आसानी से समझ सकते हैं। तो आज की क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास से आपको पृथ्वी और उसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी तथा हमारे देश भारत और उसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी तथा आज की क्लास में ही हम जानेंगे कि हमारे पृथ्वी पर जो सात महाद्वीप हैं उनका क्रम किस प्रकार से है। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आप कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, आज आपको लिखने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आज की क्लास शुरू करने से पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहता हूँ कि इस क्लास को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने मित्रों के साथ शेयर अवश्य करें, जिससे उनको भी इस सुविधा का लाभ अवश्य ही मिल सके। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम जानते हैं हमारी पृथ्वी है किस प्रकार से। तो देखिए, जैसा कि आपको इस चित्र में दिख रहा होगा कि हमारी पृथ्वी है गोलाकार। अब गोलाकार क्या कहें, इसको हम अंडाकार कह सकते हैं, जैसे अंडा होता है, लेकिन इसको गोलाकार ही माना जाता है। तो पृथ्वी हमारी गोलाकार है जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और यह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए अपने अक्ष पर भी पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर, सॉरी एक मिनट, हमारी जो पृथ्वी है सूर्य के चारों ओर एंटी क्लॉकवाइज चक्कर लगाती है। ये पहले आप याद करिए, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर किस प्रकार चक्कर लगाती है, एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में, ध्यान दीजिएगा, घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में चक्रण करती है। किसके? सूर्य के चारों ओर। मतलब जैसे देखिए, अभी ध्यान दीजिएगा आप, जिस हिसाब से मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर मान लीजिए ये बीच में हमारा सूर्य है, तो पृथ्वी अगर यहाँ पे है तो वो किस तरह से चक्कर लगाएगी? पृथ्वी इस तरह से सूर्य का चक्कर लगाएगी। पृथ्वी के चक्रण की दिशा इस प्रकार से होती है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना, एंटी क्लॉकवाइज। चूंकि आपकी घड़ी कैसे चलती है, घड़ी की सुई इधर से इधर चलती है, ध्यान दीजिएगा, इधर से इधर ऐसे, लेकिन पृथ्वी देखिए इसका उल्टा चक्कर लगा रही है, इसलिए हम कहते हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एंटी क्लॉकवाइज चक्कर लगाती है। अब एक बात ध्यान दीजिए आप, अगर हमारी पृथ्वी ऐसे सूर्य का चक्कर लगा रही है तो ये जो अंदर का हिस्सा दिख रहा है हमेशा सूर्य के सामने रह रहा है। जो हिस्सा सूर्य के सामने रहेगा यहाँ पर दिन होता है, और जो ये हिस्सा सूर्य के पीछे रहता है यहाँ पर रात होती है। तो अब आप जरा सोचिए कि अगर पृथ्वी सूर्य के चारों ओर ऐसे चक्कर लगाती चली जाती तो यहाँ पे होता, तब भी देखिए ये वाला हिस्सा आगे है तो यहाँ पे दिन होता और पीछे रात होती। ऐसे ही अगर यहाँ पे पहुँचा तो ये हिस्से पे दिन है और पीछे वाले हिस्से पे रात है। यहाँ पहुँच गया तो इधर वाले हिस्से पे दिन है और इधर वाले हिस्से पे रात है। तो यहाँ से आप क्या देख रहे हैं कि अगर पृथ्वी सूर्य का इसी तरह से चक्कर लगाती जाए तो पृथ्वी का एक हिस्सा जो है हमेशा सूर्य के सामने की ओर रहता है जहाँ पर दिन रहेगा, और दूसरा हिस्सा जहाँ पर सूर्य का प्रकाश नहीं जा रहा है वहाँ पर हमेशा अंधेरा रहेगा। लेकिन हम लोग तो ऐसा नहीं देखते हैं, हम प्रतिदिन दिन और रात देखते हैं। तो इसको जानने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि पृथ्वी क्या कोई और प्रक्रिया करती है। हाँ, आपने सही सुना, पृथ्वी कोई और प्रक्रिया करती है। कौन सी प्रक्रिया करती है? पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए अपने अक्ष पर भी चक्कर लगाती है। ये याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण चीज है। जैसे देखिए ये हो गई पृथ्वी, ये पृथ्वी है ना, तो इस तरह से पृथ्वी, अब इसमें देखिए पहले तो आप एक चीज समझ लीजिए, ग्लोब में कौन सी दिशा किधर होती है। ये देखिए ये ग्लोब है पृथ्वी, इसमें विभिन्न प्रकार के महाद्वीप इस तरह से दर्शाए गए हैं, जिसमें आपका हमारा प्यारा देश भारत यहाँ पे दिख रहा है। अब पहले आप ये समझ लीजिए ग्लोब में कौन सी दिशा किधर होती है। ये आप इस प्रकार से एक प्लस का चिन्ह बना लीजिए, ठीक है ना। किसी भी ग्लोब में हमेशा ऊपर की साइड में होता है नॉर्थ, नीचे की साइड में साउथ। नॉर्थ माने उत्तर दिशा, उत्तर, और साउथ माने दक्षिण दिशा, ठीक है ना। इधर होता है ईस्ट, ईस्ट माने पूर्व दिशा, और इधर होता है वेस्ट, वेस्ट माने होता है पश्चिम दिशा। ये याद रखिएगा आप। तो इस प्रकार से चार दिशाएं होती हैं, तो हम इसको इस प्रकार से दर्शाते हैं। देखिए ऊपर नॉर्थ दर्शाएँगे, नीचे साउथ और इधर ईस्ट, इधर वेस्ट। इस प्रकार से हमारा हो गया ईस्ट वेस्ट और नॉर्थ साउथ। तो अब देखिए पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए अपने अक्ष पर भी घूमती है और कैसे घूमती है, जरा आप ये वीडियो देखिए, आसानी से समझ जाएँगे। डियर स्टूडेंट्स, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। यहाँ पर ये जो हमारी पृथ्वी है देखिए इस तरह से ऐसे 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 चक्कर लगा रही है ऐसे। तो सूर्य के चारों ओर भी इसी तरह से चक्कर लगा रही है और अपने अक्ष पर भी चक्कर ऐसे ही लगा रही है। तो आपने जैसा भी देखा कि इस तरह से ऊपर हमारा क्या था, नॉर्थ, नीचे था साउथ, इधर था ईस्ट और इधर था वेस्ट। तो आप देखिए ये वेस्ट से जा रही है ईस्ट साइड में, दिख रहा है। तो पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर एंटी क्लॉकवाइज अर्थात पृथ्वी ये घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हुए अपने अक्ष पर भी पश्चिम से पूर्व चक्रण करती है, अर्थात वेस्ट टू ईस्ट चक्रण करती है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखने वाली चीज है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर किधर से किधर चक्रण करती है, पश्चिम से पूर्व की ओर। यही कारण है कि हमें जो सूर्य है पूर्व से उगता हुआ दिखाई देता है, ये आप याद रखिएगा। सूर्य किधर से उगता हुआ दिखाई देता है? पूर्व से। तो सूर्य के पूर्व से उगने का कारण क्या है? पृथ्वी का पश्चिम से पूर्व की ओर चक्रण करना, ठीक है ना। ये चीज को आप कंफर्म याद कर लीजिए। अब अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। क्या अगला क्या समझते हैं? अगला पॉइंट आपको ये समझना है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और अपने अक्ष पर चक्कर लगाती है। क्या वो दोनों टाइमिंग समान होती है? नहीं, दोनों टाइमिंग समान नहीं होती है। दो चीज, पहला, हम लोग पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्रण पढ़ते हैं तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर अपना चक्कर तीन सौ पैंसठ सही एक बट्टे चार दिन में पूरा करती है। आप लोग इसको ध्यान से जानते होंगे, तीन सौ पैंसठ सही एक बट्टे चार दिन, याद रखिएगा। इसीलिए हर चौथे वर्ष फरवरी उनतीस दिन की होती है। कितने दिन की होती है? उनतीस दिन की। ध्यान दीजिएगा, हर चौथे वर्ष फरवरी उनतीस दिन की होती है। तो क्यों होती है? देखिए, अगर आप सामान्य वर्ष में दिनों की संख्या को काउंट करेंगे तो तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, लेकिन यहाँ जरा ध्यान से देखिए, ये एक बट्टे चार हम छोड़ देते हैं, लेकिन जो एक बट्टे चार हमने छोड़ा है, अब एक बट्टे चार एक साल, एक बट्टे चार दो साल, एक बट्टे चार तीन साल और एक बट्टे चार चौथे साल, अगर इसको चार बार ऐड कर दिया जाए तो आप पाएंगे कि ये बराबर एक के हो जाता है। किसके हो जाता है? एक। तो एक दिन बढ़ जाता है, इसलिए हर चौथे वर्ष फरवरी हमारी जो होती है उनतीस दिन की हो जाती है। तो पृथ्वी का आपने सूर्य का, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर आपने चक्रण जान लिया किस प्रकार से होता है और इस कारण से फरवरी हमारी उनतीस दिन की क्यों होती है और ये हर चौथे वर्ष ही क्यों होती है, आपने ये भी सीख लिया एकदम अच्छे तरीके से। आपको इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ये आप याद रखिएगा। अब आगे एक और चीज़ देखते हैं इसमें, पृथ्वी का जो सूर्य के चारों ओर चक्रण है, इसी कारण से ऋतु परिवर्तन भी होता है। आप इसको भी याद रख लीजिएगा, ये भी एक महत्वपूर्ण कारक है, इसको भी पूछा जाता है कि पृथ्वी पर ऋतुएँ क्यों बदलती हैं, क्योंकि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए कभी नज़दीक होती है तो कभी दूर होती है, इसके कारण से पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन भी होता है। दूसरी स्थिति, अब हम लोग आते हैं पृथ्वी का अपने अक्ष पर चक्रण। पृथ्वी का अपने अक्ष पर चक्रण, तो ध्यान दीजिए, हम लोग जानते हैं कि दिन और रात मिला के कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे। यही पृथ्वी का अक्षीय चक्रण समय है। पृथ्वी का अक्षीय चक्रण समय याद रखिएगा, पृथ्वी का अक्षीय मतलब ये जो पृथ्वी अभी देखिए अपने अक्ष पर घूम रही है ना, पश्चिम से पूरब की ओर इस तरह से, इसी के कारण दिन और रात होते हैं। अब देखिए चूंकि घूम रही है तो घूमते समय कभी आपका, मान लीजिए ये हमारा सूर्य है और पृथ्वी इसके चारों ओर घूम रही है, तो अभी देखिए पृथ्वी यहाँ पे है तो इसका ये हिस्सा जब सूर्य के आगे है तो इधर दिन है, लेकिन देखिए पृथ्वी ऐसे घूम रही है ना, तो घूमते घूमते ये जो पीछे वाला हिस्सा है बारह घंटे के बाद इधर सामने आ जाता है तो इधर दिन हो जाता है, तब तक हम लोग यहाँ पहुँच जाते हैं और यहाँ पे क्या हो जाती है, रात हो जाती है। अभी जरा आप ध्यान से समझिएगा इस पॉइंट को, ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ध्यान से समझने वाली बात है। ये हमारा था सूर्य, ठीक है ना, पृथ्वी इसके चारों ओर इस तरह से चक्कर लगा रही है। अब ये पृथ्वी अभी एक टाइम पे हम चर्चा करते हैं कि कैसे दिन और रात हो रहे हैं। तो अभी देखिए जो ये हिस्सा है इधर दिन है और पीछे वाला हिस्सा रात है। अब चूंकि इधर वेस्ट साइड है, इधर ईस्ट साइड है, तो पृथ्वी देखिए वेस्ट से ईस्ट की साइड में चक्कर लगा रही है। अब यहाँ से मान लीजिए एक आदमी यहाँ पे खड़ा है वेस्ट साइड में, कलम को आप ध्यान से देखते जाइएगा, मैं पेन का रंग बदल देता हूँ, आप आराम से समझेंगे। देखिए अगर एक आदमी इस समय यहाँ पे है तो अभी सूर्य को देख सकता है, लेकिन पृथ्वी ऐसे चक्कर लगा रही है तो कुछ देर में अब ये पीछे आने लगेगा और सूर्य को नहीं देख पाएगा, तो हम लोग कहते हैं सनसेट हो गया। तो सनसेट नहीं होता है, सूर्य नहीं छिपता है, छिपते हम लोग हैं। हम लोग देखिए सूर्य के पीछे, अब वो आदमी यहाँ पर चला आया तो उसको सूर्य दिखेगा क्या? नहीं दिखेगा। इस स्थिति में वो कहेगा कि सूर्य छिप गया है और रात हो गई है। अब देखिए कुछ समय के पश्चात वो यहाँ पर पहुँचता है, तब धीरे धीरे फिर उसे सूर्य दिखना शुरू होता है, तब वो क्या कहता है, सनराइज हो गया, अर्थात सूर्य उदय हो गया। याद रखिएगा, तो सूर्य उदय और सूर्यास्त नहीं होता है, हम लोग उदय और अस्त होते हैं और गलती सूर्य की दे देते हैं, याद रखिएगा। तो हम अब यहाँ पे आए, देखिए हमने सूर्य को देखना शुरू किया, धीरे धीरे हम ऐसे आगे बढ़े, यहाँ पे आए तो सूर्य हमसे सबसे नज़दीक आ गया और यही दोपहर का टाइम होता है। फिर हम यहाँ पहुँच गए और ये प्रक्रिया धीरे धीरे दिन और रात की चलती रहती है प्रतिदिन। अब वास्तव में एक चीज़ याद रखिए, मैंने अभी आपको मोटे तौर पर बताया कि पृथ्वी हमारी जो है सूर्य के चारों ओर अपना एक चक्कर 24 घंटे में पूरा करती है, जिसे हम लोग दिन और रात मिला के 24 घंटे कहते हैं, जो हमारा टाइम है। लेकिन वास्तव में जो पृथ्वी होती है 23 घंटे छप्पन मिनट और 4 सेकंड में अपना चक्कर पूरा करती है। 23 घंटे छप्पन मिनट और 4 सेकंड में अपना चक्कर पूरा करती है। ये चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। एक दिन में मतलब एक चक्कर पृथ्वी अपना कितने दिन में पूरा करती है? तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड में। परंतु इसे हम मोटे तौर पे कितने घंटे मान लेते हैं? चौबीस घंटे मान लेते हैं और दिन और रात मिला के हम लोग चौबीस घंटे करते हैं। ये चीज़ को आप याद रखिएगा। ये तो हो गई पृथ्वी और उसके सूर्य के चारों ओर चक्रण के बारे में जानकारी। अब हम पृथ्वी पर कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में अध्ययन प्रारंभ करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अगला। आपने इस प्रकार से देख लिया पृथ्वी किस तरह चक्कर कर रही है। फिर एक बार याद रखिएगा, वेस्ट टू ईस्ट, इधर वेस्ट इधर ईस्ट, ऊपर नॉर्थ और नीचे साउथ। ये याद रखिए। देखिए कैसे जा रही है, ऐसे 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 आ रही है ना, देखो ऐसे जा रही है, ऐसे घूम के आ जा रही है। अब हम यहाँ पे खड़े थे, यहाँ पे आए, सूर्य नहीं दिखा, यहाँ गए सूर्य दिखना प्रारंभ हो गया। जब इधर पहुँचे सूर्य पूरी तरह से दिखने लगा और उसके बाद यहाँ पहुँचे तो फिर सूर्य दिखना बंद हो गया। तो हम लोग कहते हैं सूर्योदय और सूर्यास्त हो गया, लेकिन आप इनको जान चुके होंगे कि सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होता है, हम लोग अस्त और उदय होते हैं। तो इस बात को आप गांठ बांध लीजिएगा और मैंने जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई आप इनको अवश्य ही लिख लीजिएगा। अब हम चलते हैं पृथ्वी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी लेने के लिए। तो चलिए शुरू किया जाए। डियर स्टूडेंट्स, चलिए तो अब हम लोग ध्यान देते हैं। जैसा कि अभी मैंने पृथ्वी के बारे में आपको बताया कि पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर एंटी क्लॉकवाइज चक्कर लगाती है। मैं ये चीज़ शुरू करने से पहले आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, पृथ्वी के चारों ओर ग्रह और उनकी स्थिति। तो जैसे देखिए, ये हमारा हो गया सूर्य, हो गया ना। सूर्य से आपका पहले नंबर पे आता है बुध, फिर आता है शुक्र, फिर आता है पृथ्वी हमारी, फिर आता है मंगल, उसके बाद आता है बृहस्पति, ध्यान दीजिएगा थोड़ा। उसके बाद ये है आपका शनि, फिर ये है आपका अरुण, और ये है आपका वरुण, और इसके बाद आता था यम। इसके बाद यम आता था, जिसे अब ग्रहों की श्रेणी से हटा दिया गया है, याद रखिएगा आप। तो ये प्रकार से ग्रहों का क्रम है। इस क्रम में आप थोड़ा ध्यान दीजिए कि हमारी जो प्यारी पृथ्वी है वो किस क्रम पे आ रही है, एक, दो और तीसरे क्रम पे आ रही है। तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर किस हिसाब से चक्कर लगाती है, एंटी क्लॉकवाइज ऐसे चक्कर लगाती है, ठीक है ना। और सूर्य से दूरी के क्रम में पृथ्वी का कौन सा स्थान है, तो थर्ड स्थान है, तीसरा स्थान। और पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है, तो चौदह करोड़ छियानवे लाख, याद रखिएगा चौदह करोड़ छियानवे लाख, लगभग हम कहते हैं पंद्रह करोड़ किलोमीटर, ठीक है ना। आप इस बात को गांठ बांध लीजिए, कहीं लिख लीजिए। तो ये हो गए ग्रह और महत्वपूर्ण तथ्य। इन ग्रहों को आप क्रम से याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। अब जैसा कि हम लोग अपनी पृथ्वी पे एक प्यारे से देश में, भारत में रहते हैं, तो देखिए ध्यान से आप, हमारा प्यारा भारत देश थोड़ा इसमें ढूंढिए तो कहाँ दिख रहा है। मैं आपको मैप को एक जूम इन करके हिस्सा दिखा देता हूँ। अब आप बताइए इसमें प्यारा देश आपको कहाँ दिख रहा है। देखिए ये है हमारा प्यारा भारत देश, देखिए ये दिख रहा है ना, ये प्यारा भारत देश है। अब प्यारा भारत देश कहाँ दिख रहा है, पीले भाग में दिख रहा है। पीला भाग क्या है, एशिया है। तो हमारा देश कहाँ पर है, किस महाद्वीप में या किस जगह पे है, एशिया में। अब ये एशिया है क्या, थोड़ा आप इसको ध्यान दीजिएगा। पहले मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ, तनिक ध्यान से देखिए। मैंने इसको एक पेज पे लिया है जो एक ऐसे सीधे क्रम में दिखा दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, एक सीधे क्रम में इसको दिखा दिया गया। लेकिन ये क्या, अभी तो मैंने आपको बताया कि पृथ्वी हमारी गोल है, फिर भी हमने इसको सीधे कागज पे कैसे दिखा दिया। तनिक ऊपर ध्यान दीजिए, ध्यान से देखिए, ये, ये रही हमारी पृथ्वी। क्या इसमें आपको पूरा हिस्सा दिख रहा है? जैसा कि अभी मैंने नीचे दिखाया, क्या ये पूरा हिस्सा इसमें दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है जी? क्योंकि ये पृथ्वी हमारी गोल है। अब एक हिस्सा हम अगर गेंद आपके सामने हम रखें तो गेंद का आप आधा हिस्सा ही देख सकते हैं और आधा हिस्सा नहीं देख सकते हैं। इसी कारण से तो जब सूर्य चमकता है तो पृथ्वी के आधे भाग पर ही चमकता है और पिछले भाग पर क्या रहता है, अंधेरा रहता है। अब एक चीज सोचिए, इसको दिखाया कैसे गया है। यहाँ पर आपको देखिए कुछ लाइनें दिख रही हैं, कुछ ऐसे गई हैं, देखिए ऐसे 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 ये लाइन, उसके बाद कुछ लाइन देखिए ऐसे ऐसे गई हैं इस तरह से, आप देख रहे होंगे इन लाइनों को।
देख रहे हैं ना, ये लाइनें। तो अब ये लाइनें क्या हैं पृथ्वी पर? क्या वास्तव में पृथ्वी पर लाइन खींची गई है? आपने कभी देखी है क्या लाइन पृथ्वी पर? नहीं, ये वास्तव में खींची गई रेखाएँ नहीं हैं। अब एक चीज जरा ध्यान से समझिए, ये हैं क्या, तो नहीं हम इनको समझ लेते हैं, तब हम लोग महाद्वीपों को समझना प्रारंभ करते हैं। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, जो इस प्रकार की लाइनें खींची गई हैं, ये वाली जो इस प्रकार की लाइनें खींची गई हैं, इनको हम कहते हैं देशांतर। क्या कहते हैं जी? देशांतर। अब तनिक समझिए देशांतर क्या है। अभी देखिए ऊपर की साइड में है नॉर्थ और नीचे की साइड में है साउथ। इस नॉर्थ साइड को हम कहते हैं उत्तरी ध्रुव, जहां पर छः महीने का दिन और छः महीने की रात होती है। मैं आपको इसको कभी अगली क्लास में समझाऊंगा क्योंकि आज क्लास बहुत बड़ी हो जाएगी। और दूसरा है दक्षिणी ध्रुव। क्या है जी? दक्षिणी ध्रुव, ठीक है ना। तो देशांतर देख रहे होंगे आप, उत्तरी ध्रुव से चलता जा रहा है, कहाँ जाके मिल रहा है? दक्षिणी ध्रुव पर मिल रहा है। तो उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखाएं क्या कहलाती हैं? देशांतर कहलाती हैं। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखाएं देशांतर कहलाती हैं। ये पृथ्वी पर एक एक अंश के अंतर पर खींची गई हैं। मतलब पृथ्वी यहाँ है, पृथ्वी का मान लीजिए बीच में केंद्र होगा, वहां से एक जीरो अंश पर, फिर एक अंश पर, दो अंश पर, तीन अंश पर, चार अंश पर, ऐसे धीरे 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 खींची गई है। तो अब तनिक आप बता दीजिए कि पृथ्वी पर कितनी देशांतर रेखाएं खींची गई हैं, समझा दीजिए तनिक, कितनी देशांतर रेखाएं खींची गई होंगी जी पृथ्वी पर। क्योंकि हम जानते हैं कि हमारी पृथ्वी पर कितने डिग्री का कोण बन सकता है, चूंकि हमारी पृथ्वी एक गोला है और यहाँ से यहाँ एक चक्कर ऐसे आप कोण बनाते जाइए तो एक वृत्त बन जाएगा, और वृत्त की अंश माप कितने अंश होती है? 360 अंश होती है। तो अब हमने एक एक अंश के अंतर पर इन देशांतर रेखाओं को खींचा, तो आपको याद हो जाना चाहिए कि पृथ्वी पर 360 देशांतर रेखाएं होती हैं। परंतु जरा सोचिए कि जब हमने जीरो डिग्री से शुरुआत की थी, कहाँ से, ध्यान दीजिएगा, जीरो डिग्री से, और लास्ट में घूमते घूमते फिर हम यहीं आ गए, तब जाके हुआ ये 360। माने तो जीरो और 360 एक ही हैं, याद रखिएगा यहाँ पे। तो जीरो और 360 एक ही हैं, जीरो और 360 याद रखिए आप। तो 180 और उसके बाद 180 से आगे इधर एक सौ, ये 180 और 180 इधर 360, कितनी देशांतर रेखाएं हो गई? 360 देशांतर रेखाएं हो गई। अन्यथा जीरो से आप थोड़ा गिन लीजिए तो जीरो एक दो तीन चार डॉट डॉट कहाँ तक, 360 तक, ये हो जाती है आपकी 361 देशांतर रेखाएं। परंतु हमने कहा 360 ही होती हैं क्योंकि जीरो और 360 काउंटेबल एक ही जगह होते हैं, ठीक है ना।
अब देखिए जीरो अंश या जीरो डिग्री देशांतर रेखा, इसको हम कहते हैं Greenwich mean time. Greenwich mean time याद रखिएगा। तो आप याद रखिएगा, यहाँ पर हम ग्रीनविच मीन टाइम, ये जीरो डिग्री सेल्सियस को कहते हैं, इसे शॉर्ट फॉर्म जीएमटी से प्रदर्शित किया जाता है। आपने कभी देखा होगा, अपनी घड़ी का क्लॉक खोल के देखिएगा, आपका जो टाइम होता है ये 5.30 जीएमटी लिखा होता है। याद रखिएगा, मतलब जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे, जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे, ये याद रखिएगा। मतलब जब यहाँ पर रात के बारह बजेंगे, मतलब चुड़ैल निकलेगी, याद रखिएगा, रात के बारह बजे चुड़ैल निकलती है ना, हाँ। तो जब zero degree Celsius sorry zero degree देशांतर पर, जीरो डिग्री देशांतर, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जीएमटी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीएमटी। तो वहाँ पे क्या होता है जीरो डिग्री देशांतर पर, जीरो डिग्री से देशांतर, इसे हम ग्रीनविच मीन टाइम भी कहते हैं। ये ग्रीनविच क्यों कहते हैं? क्योंकि ये इंग्लैंड के ग्रीनविच नामक स्थान से होकर जाती है। और यहाँ पर जब रात के बारह बजते हैं तो हमारे प्यारे भारत देश में उस समय का टाइम होता है साढ़े पाँच। क्यों? क्योंकि जो हमारा प्यारा भारत देश है वो इससे साढ़े पाँच घंटे आगे है। अब आप तनिक सोचिए, यहाँ से आपके मन में क्यूरियोसिटी पैदा होनी चाहिए, सवाल पैदा होने चाहिए कि ये साढ़े पाँच जी एम टी कैसे हुआ है। तो अब देखिए, पृथ्वी पर ये जो देशांतर रेखाएं खींची गई थी, सोचिए तनिक, जो ये जीएमटी थी बीच में, जीएमटी, ये जीएमटी के इधर साइड में तो कौन सी दिशा पड़ रही है? वेस्ट। और इधर साइड में कौन सी दिशा पड़ रही है? ईस्ट। तो जो इधर की साइड के देशांतर थे इनको कह दिया गया पूर्वी देशांतर, और जो इधर की साइड के देशांतर हुए इन्हें कह दिया गया पश्चिमी देशांतर। हो गया ना। अब सोचिए तनिक, आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ से जो एक एक अंश के अंतर पर रेखाएं खींची गई थी, ये हमारे भारत स्थान तक या भारत देश तक पहुँचते पहुँचते कुछ अंश पर पहुँच गई होंगी। तो हमारे भारत देश में जब ये पहुंची तो हमारे भारत देश का जो है जीएमटी कितना माना गया है? साढ़े बयासी अंश देशांतर को माना गया है। कितने अंश देशांतर को माना गया है? साढ़े बयासी अंश देशांतर को माना गया है। ये आप याद रखिएगा। जो हमारे प्यारे भारत देश के पांच राज्यों कितने राज्यों? याद रखिएगा, भारत का जो मानक समय है, भारत का जो मानक समय है कितना डिग्री देशांतर है? साढ़े ये साढ़े बयासी अंश, वो भी कौन सा देशांतर? पूर्वी देशांतर। अभी हम लोग धीरे धीरे जब आगे बढ़ेंगे ना तो इन चीज़ों को ध्यान से कवर करते जाएंगे। पहले आप बस इतना याद रखिए, भारत का मानक समय साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर है। अब सोचिए साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर है, यह भारत के पांच राज्यों से जाता है। तनिक उनके नाम लिख लीजिए आप फटाफट। पहला उत्तर प्रदेश, दूसरा मध्य प्रदेश मतलब यूपी, दूसरा एमपी, तीसरा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, चौथा ओडिशा, लिखते जाइए आप नाम। पांचवा, पांचवा नंबर आंध्र प्रदेश। तो ये जो हमारे पांच राज्य हैं, यहाँ से Greenwich mean time sorry Bharat की मानक समय रेखा गुजरती है। भारतीय समय रेखा कितने अंश पे? साढ़े बयासी अंश पे। ये भारतीय समय रेखा भारत के पांच राज्यों से होकर जाती है। आप इनका नाम लिख लीजिएगा। अब थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं इसमें कि जो भारत की मानक समय रेखा है वो साढ़े बयासी अंश देशांतर पर है। कितने अंश देशांतर पर? साढ़े बयासी अंश। और जो जीरो डिग्री देशांतर से कितनी दूर है जी? साढ़े बयासी डिग्री दूर है। कितनी डिग्री दूर है? साढ़े बयासी डिग्री। देखिए हम लोग पूरब की दिशा में है ना, इसलिए इसे हम कौन सा देशांतर कहते हैं? पूर्वी देशांतर कहते हैं। और इधर होते ना तो पश्चिमी देशांतर होता। तो अभी देखिए अंतर तो साढ़े बयासी अंश का है। अब सोचिए ये साढ़े बयासी अंश मतलब साढ़े हम साढ़े बयासी अंश आगे हैं जब ग्रीनविच मीन टाइम से, तो साढ़े पाँच ही घंटे कैसे आगे हुए? तो आप एक बात गांठ बांध दीजिए, पृथ्वी पर दो देशांतरों के बीच जो समय अंतराल होता है, आप इसको तनिक लिख लीजिएगा। पृथ्वी पर दो देशांतरों के बीच समय अंतराल, समय अंतराल कितना मिनट का होता है? चार मिनट का होता है। कितने मिनट का होता है जी? चार मिनट का। मतलब ये जो साढ़े बयासी अंश तक हम पहुंचे हैं ना, इसमें आपका साढ़े बयासी अर्थात बयासी देशांतर और आधा आगे और पहुंच गए होंगे। मतलब मान के चलिए हमने साढ़े बयासी देशांतर खींच लिए हैं और दो देशांतर के बीच में कितने डिग्री का अंतर है जी? चार डिग्री का अंतर। तो साढ़े बयासी बार हमको दो डिग्री या चार मिनट का अंतर मिलेगा। तो अब साढ़े बयासी में आप चार का गुणा कर लीजिए तनिक, बयासी दशमलव पाँच गुणा चार, तो देखिए तनिक कितना आ रहा है। चार पच्चे बीस को जीरो, हासिल लगा दो, चार दूना आठ, दो दस को जीरो, हासिल एक, चार अठे बत्तीस और एक तैंतीस, कितना आ गया जी? तीन सौ तीस मिनट आ गया। और इस मिनट को घंटे में बदलने के लिए आप साठ से भाग दे लीजिए। साठ से आप भाग देंगे तो एक जीरो से एक जीरो कट गया ना, और उसके बाद पाँच छक्का तीस और बचा तीन, फिर पाँच छक्का तीस, मतलब कितना आ गया जी? नहीं सॉरी, गलत कर रहे हैं, एक मिनट, छः से काट रहे हैं ना, छः पच्चे तीस, फिर बचा तीन के आगे दशमलव लगाया जीरो, छः पच्चे तीस मतलब पाँच दशमलव पाँच घंटे हो गए ये। अब दशमलव पाँच घंटे का मतलब समझ रहे हैं, पाँच घंटा और आधा घंटा, आधा घंटा मतलब कितना मिनट जी, तो पाँच घंटा तीस मिनट। तो देखिए जो साढ़े बयासी अंश था, ये साढ़े बयासी अंश वो चार मिनट का गुणा करने पे कितने घंटे बन गया, पाँच घंटा तीस मिनट बन गया, पाँच घंटा तीस मिनट। इस प्रकार से हम लोग इस जीएमटी से कितना आगे, देखिए जो पूरब की ओर होता है वो आगे होता है और जो पश्चिम की ओर होता है वो पीछे होता है। तो हम लोग किधर हैं, पूरब की ओर हैं, इसलिए हम लोग आगे हैं। तो साढ़े पाँच घंटे क्या हैं, आगे हैं, याद रखिएगा। इसीलिए देखिए आपको हर जगह का समय अलग अलग दिखता है। आप अपने मोबाइल में वर्ल्ड क्लॉक खोलिएगा, वर्ल्ड क्लॉक, वहाँ पे आपको दिख जाएगा कि हर जगह का समय अलग अलग होता है। अभी हम लोग यहाँ पे सो रहे होंगे रात को जब खर्राटे मार के, तो वहाँ पे अमेरिका में लोग पढ़ रहे होंगे, और इतनी टाइम जब आप लोग सुबह में क्लास ले रहे होंगे तो उस समय अमेरिका में लोग सो रहे होंगे, याद रखिएगा, ठीक है ना, इस प्रकार से। तो अब ध्यान से देखिए, ये तो आपके हो गया प्यारे भारत देश के बारे में। अब यहाँ से ये जीरो डिग्री, एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, पाँच डिग्री ऐसे चलता क्या होगा, तो देखिए इसके पीछे एक ठीक बना होगा 180 डिग्री देशांतर। क्या बना होगा जी, 180 डिग्री देशांतर, याद रखिएगा। क्यों जी, क्योंकि अगर यहाँ पे है तो 180 डिग्री इसके ठीक विपरीत होगा, क्योंकि यही लाइन तो 180 डिग्री की बनेगी, तो 180 डिग्री जीरो डिग्री के ठीक पीछे होता है, जिसे हम अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। किसको कहते हैं जी, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, ठीक है, याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कितने डिग्री देशांतर को कहा जाता है, 180 डिग्री देशांतर को कहा जाता है। ये कहाँ खींची गई है, ध्यान से लिख लीजिएगा, प्रशांत महासागर में खींची गई है जी। कहाँ, प्रशांत महासागर में। अब सोचिए प्रशांत महासागर में जब खींची गई होगी तो अब ऐसे मान लीजिए, तनिक इस पे चित्र पे आप ध्यान दीजिए। अब मान लीजिए आपका प्रशांत महासागर रहा, ये देखिए ये रहा प्रशांत महासागर। अब अगर इधर भी प्रशांत महासागर है तो यहाँ से अगर ऐसे रेखा सीधी सीधी खींच दी जाती तो देखिए बीच में कुछ स्थान भी दिख रहे हैं, जो कलरिंग पॉइंट है ये सब स्थान है और बीच बीच में छोटे स्थान भी होते हैं। अब तनिक एक चीज सोचिए, ये तिथि रेखा है, तिथि रेखा के इधर की तरफ अलग दिन होता है और इधर की तरफ अलग दिन, मतलब इधर की तरफ अलग तारीख होती है, इधर की तरफ अलग तारीख होती है। जो पूरब की ओर होते हैं उनका आगे की तारीख होती है और जो पश्चिम की ओर होते हैं उनका पीछे की तारीख होती है। ये आप गांठ बांध लीजिएगा। जैसे इधर अभी मंगलवार हो गया तो इधर अभी सोमवार ही रहेगा। टाइम तो सेम सेम है लेकिन दिन बदला हुआ है, याद रखिएगा। मतलब इसी समय यहाँ हम भी हैं, इसी समय यहाँ ये भी हैं, लेकिन ये कहेंगे सोमवार है, हम कहेंगे मंगलवार है। अब तनिक आप सोचिए कि आपका घर है, ना, ये आपका घर है, ये आपकी मित्र का घर है, ठीक। उसके बाद यहाँ से ग्रीनविच मीन टाइम बीच में से गुजर गई, दो आप दोनों लोग के घर के बीच में से। तो अब क्या होगा, दोनों लोग का घर तो आपका पास पास ही है, एक ठीक पड़ोसी हैं आप एक दूसरे के, लेकिन आपके बीच की जो गली थी उसी के रास्ते ग्रीनविच रेखा गुजर गई, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजर गई, इंटरनेशनल डेट लाइन, ये आपकी गुजर गई। तो अब आपका जो मित्र है वो इधर पश्चिम दिशा में हो गया तो एक दिन पीछे हो गया, और आप इधर पूर्व दिशा में हो गए तो एक दिन आगे हो गए। तो आप कहेंगे भैया आज मंगलवार है, और वो कहेगा आज सोमवार है, बस धूम धड़ाका हो गया आपके और आपके मित्र में। वहीं आप लोग जुट लिए, आपके घर वाले भी जुट लिए कि आज हमारा सोमवार है, तुम कह रहे हो मंगलवार है, लेकिन गलत कोई भी नहीं है, सही दोनों हैं। तो इस दुविधा से बचने के लिए ग्रीनविच मीन टाइम को खींचते हुए क्या किया गया, आप ध्यान से देखिए कि जब ये प्रशांत महासागर में ग्रीनविच मीन टाइम चल रही थी तो जब तक पानी था तब तक तो इसको लेके गए, जैसे ही यहाँ पे ज़मीन मिली इसको ऐसे मोड़ दिया गया, फिर ऐसे लेके गए। तो इसीलिए इंटरनेशनल डेट लाइन थोड़ी सी मुड़ी हुई है, चूँकि पानी में तो कोई रहता नहीं है, तो पानी के इधर वाले उधर, पानी के उधर वाले उधर, अब ये दूर दूर हो गए लोग, तो ये लोग समय प्रॉब्लम नहीं होती है इनके साथ, मतलब झगड़े वाली स्थिति नहीं रहेगी, नहीं रोज धूम धड़ाका हुआ रहेगा। तो चलिए इस प्रकार से हमने समझ लिया देशांतर और ग्रीनविच मीन टाइम और हमारे भारत की जो मानक समय रेखा है उसको, और ये इंटरनेशनल डेट लाइन जो कहाँ पे खींची गई है, कितने डिग्री देशांतर पे है, ये इंटरनेशनल डेट लाइन किसका निर्धारण करती है, तिथि का अर्थात दिन का निर्धारण करती है, जबकि ग्रीनविच मीन टाइम समय का निर्धारण करती है। ये दोनों में आप अंतर याद रखिएगा। अब दूसरी स्थिति जो हमारा दूसरी दुविधा थी वो क्या थी, ये देखिए, ये, ये लाइंस दिख रही है ना, ये वाली, ये लाइंस भी हैं, क्या है, इनको कहते हैं अक्षांश। क्या कहते हैं जी, अक्षांश। अब पृथ्वी का जो केंद्र है, केंद्र से पृथ्वी पर समान कोण बनाने वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा अक्षांश कहलाती है। जैसे यहाँ पे पेन केंद्र हो गया तो यहाँ पर जीरो डिग्री कोण बना, या इधर भी जीरो डिग्री, ऐसे ऐसे जीरो डिग्री कोण बनता जाएगा, क्योंकि जब आप ऊपर जाएंगे तब तो कोण बढ़ेगा ना, तो ये सीधे पे जीरो डिग्री बना तो ऐसे ये मिलाने वाली रेखा जीरो डिग्री अक्षांश कहलाएगी। इसी जीरो डिग्री अक्षांश को हम कहते हैं क्या, विषुवत रेखा। क्या कहते हैं जी, विषुवत रेखा। ये जो होती है पृथ्वी को दो बराबर भाग में बांटती है, कौन सी, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। तो अक्षांश किसे कहते हैं, पृथ्वी के केंद्र से पृथ्वी की परिधि, सॉरी ध्यान से सुनिए पहले क्या परिभाषा, परिभाषा आप इसको लिख लीजिए, पृथ्वी की सतह पर स्थित वे बिंदु, जो पृथ्वी के केंद्र से समान अंश का कोण बनाते हैं उनको मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा अक्षांश कहलाती है। अब सोचिए कि पृथ्वी का केंद्र है तो दो पोल्स हैं, ध्यान दीजिएगा तनिक आप, यहाँ पे मैं आपको खाली स्थान में समझाता हूँ। ये हो गया आपका पृथ्वी का केंद्र। अब यहाँ से ये ऊपर तो हो गया नॉर्थ साइड और नीचे हो गया साउथ साइड। तो यहाँ से ये जीरो डिग्री अंश हो गया, यहाँ से एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, यहाँ तक आप कितने डिग्री पे पहुँच जाएंगे जी? नाइन्टी डिग्री पे पहुँच जाएंगे। कितने डिग्री पर? नाइन्टी डिग्री। ऐसे ही आप नाइन्टी डिग्री पे इधर पहुँच जाएंगे। तो नब्बे अंश ऊपर हो गया और नब्बे अंश नीचे हो गया। तो तनिक आप सोचिए कि नब्बे देशांतर रेखा, ये सॉरी नब्बे अक्षांश रेखाएं ऊपर की ओर और नब्बे अक्षांश रेखाएं नीचे की ओर। मतलब ये जो हमारा गोलाकार दिख रहा है, ये गोला दिख रहा है ना आपको, इसमें ये जो यहाँ पे देखिए बीच में आपका कर दिए अगर हम विषुवत रेखा, ये बीचों बीच में ये ऐसे, तो इसके ऊपर ऐसे ऐसे नब्बे खींची गई हैं। अब सोचिए नब्बे पे जब हम पहुंचते हैं तो उत्तरी ध्रुव पर पहुंच जाते हैं और किसी पॉइंट पर ऐसे थोड़ी ना अक्षांश रेखा खींची जाएगी। इसलिए आप गांठ बांध लीजिए कि नब्बे अंश पर कोई अक्षांश रेखा नहीं होती है। नब्बे अंश पर कोई अक्षांश रेखा नहीं होती है, याद रखिएगा आप। इसी प्रकार नब्बे अंश नीचे भी होगा और यहाँ भी कोई अक्षांश रेखा नहीं होगी। तो अब सोचिए शुरू हुआ जीरो से, एक दो तीन चार पाँच, इधर नवासी तक पहुंचा, मतलब नवासी ये और जीरो ये मिला के नब्बे हो गए। कितने हो गए ऊपर जी? नब्बे। और इधर तो जीरो आप गिन चुके हैं, तो इधर गिनते गिनते नब्बे तक तो जाना नहीं है, नवासी तक ही जाना है। तो नब्बे आपके ऊपर हो गए, नवासी नीचे हो गए। इस प्रकार से नब्बे और नवासी मिला के कुल एक सौ उन्यासी। तो कुल एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखाएं हमारी पृथ्वी पर हैं। कितनी हैं? एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखाएं हमारी पृथ्वी पर हैं। अब इन्हीं अक्षांश के माध्यम से हम लोग स्थानों का निर्धारण करते हैं। तो अब तनिक ध्यान दीजिए, ये जो आपका जीरो डिग्री पे खींचा गया है ना, जीरो डिग्री, ये जीरो डिग्री जो खींचा गया ये है जीरो डिग्री अक्षांश, इसको हम कहते हैं विषुवत रेखा। अब ऊपर की साइड है नॉर्थ और नीचे की साइड है साउथ। तो इसके ऊपर जो लोग रहते हैं उन्हें हम कहते हैं कि ये उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं, और इसके जो नीचे रहते हैं उन्हें हम कहते हैं कि ये दक्षिणी गोलार्ध में रहते हैं। तो हम लोग जो हैं, हम प्यारे भारतवासी उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं। इसका मतलब हम जानते हैं कि हम लोग विषुवत रेखा के किधर इस दिशा में हैं? उत्तर दिशा में है। उत्तरी गोलार्ध में रहने का मतलब विषुवत रेखा के उत्तर दिशा में हैं। ये चीज को आपको याद रखना है। अब ऐसे एक चीज सोचिए, यहाँ से देखिए ये ग्लोब है, ये ग्लोब है। अब तनिक एक आपके मन में और दुविधा उत्पन्न होनी चाहिए कि ये ग्लोब क्या था। अभी हमने अक्षांश देशांतर जैसा कि समझ लिया ना, ये देशांतर इस प्रकार से गोली गोली रेखा और अक्षांश इस तरह से रेखा, तो 360 देशांतर रेखाएँ हो गई और आपका एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखाएँ हो गई। आप इनको लिख कर याद कर लीजिएगा, जो प्रत्येक एक एक अंश पर खींची गई रेखाएँ हैं। तो हम लोग ध्रुवों तक 90 डिग्री पहुँचे, 90 ऊपर 90 नीचे, लेकिन बीच में 90 और 90 पर तो ये अक्षांश खींचा नहीं जा सकता क्योंकि पॉइंट हो जाता है, और जीरो डिग्री दोनों तरफ काउंटेबल है, इसलिए एक कम हो गया, एक सौ उन्यासी ही बचा। और जबकि 360 वाला तो आपका जीरो और 360 एक ही काउंटेबल था, 361 होना चाहिए था, लेकिन हुआ कितना 360, क्योंकि जीरो और 360 एक ही जगह पर थे। अब तनिक एक चीज़ देखिए, अभी ऊपर के चित्र में हम देख रहे हैं कि पृथ्वी ऐसे सीधी दिख रही है, लेकिन जब ये ग्लोब में देख रहे हैं, आप ग्लोब कभी देखिएगा अपने विद्यालय में, यहाँ पे तो मैं आपको ग्लोब केवल चित्र के माध्यम से दिखा सकता हूँ। तो ये ग्लोब देखिए, ये गोलाकार सीधा ना होकर ये गोला ऐसे झुका हुआ है, देख रहे हैं आप इसको, और कितने डिग्री पे झुका हुआ है देखिए, ये यहाँ से इसको सीधा होना चाहिए था, ये यहाँ से झुका होता है साढ़े तेईस अंश। कितना जी, ध्यान दीजिएगा, कितना झुका होता है, साढ़े तेईस अंश। तो पृथ्वी का अक्षीय झुकाव कितना है, साढ़े तेईस अंश। ये पृथ्वी का अक्ष है, जो सीधी रेखा है ना, इसे पृथ्वी का अक्ष कहते हैं, लेकिन पृथ्वी का अक्ष इधर ऐसे चला आया है, ऐसे। तो झुकाव कितना अंश का हो गया, साढ़े तेईस अंश। और अगर इसकी धुरी से माना जाए, ये इसकी धुरी है, तो धुरी से ये कितना हो जाएगा, सॉरी ये वाला, ये हिस्सा बीच में इसकी धुरी रहेगी, तो ये हिस्सा कितना हो जाएगा, चूंकि अभी जो हमने जीरो डिग्री अक्षांश से देखा है, सोचिए जीरो डिग्री अक्षांश, यहाँ पे ये जीरो डिग्री का कोण है और ऊपर जाने पे नाइन्टी डिग्री था, लेकिन पृथ्वी का झुक के आपका साढ़े तेईस डिग्री इधर चला आया है, तो यहाँ से यहाँ कितने बचे, नब्बे में से आप घटाइए साढ़े तेईस, तो ये वाले बचे हैं साढ़े छाछठ अंश। तो पृथ्वी अपनी धुरी से साढ़े छाछठ अंश झुकी हुई है और जबकि अपने अक्ष से साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है। आप इन बातों को लिख लीजिएगा, पृथ्वी अपने अक्ष से कितना झुकी हुई है, साढ़े तेईस अंश, इसलिए जो हमारा ग्लोब है सीधा ना होकर साढ़े तेईस अंश झुका होता है ऐसे, ठीक है ना। आप इस बात को याद रखिए। तो ग्लोब के झुके होने का कारण पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी हुई है, साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है। आप इस बात को याद कर लीजिए। तो इस प्रकार से आज हमने पृथ्वी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लिए। आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो रही है, इसलिए मैं आज की क्लास यहीं पे समाप्त करता हूँ।
और हम लोग अगली क्लास जो है देखेंगे कि महाद्वीप, ये जैसे नीचे अभी हमने दिखाया ना यहाँ पे हमारा प्यारा भारत देश कहाँ था, ये तो ये जो नाम लिखे गए हैं ये क्या हैं, किस क्रम में हैं, इनका अध्ययन हम कल की क्लास में कर लेंगे और इसको पूरा कर लेंगे। साथ ही अपने प्यारे भारत देश के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य भी जानेंगे, जैसे राज्य और उनकी राजधानियाँ तथा हमारे प्यारा प्यारे भारत देश की जो स्थिति है किस प्रकार से है, और उसके बाद मानक समय क्या था हमारा, आपने पढ़ ही लिया है, और भारत की पूरब पश्चिम चौड़ाई, उत्तर दक्षिण चौड़ाई कितनी है, भारत विश्व में कौन सा नंबर का देश है क्षेत्रफल के आधार पर, पॉपुलेशन के आधार पर कौन सा है, ये सारी चीज़ों की जानकारी हम लोग कल प्राप्त करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, गुड बाय। पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और तैयार करते रहिए। और साथ में एक प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिए। मैं आप लोग से डेली कहता हूँ कि एक कमेंट अवश्य किया करिए, लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते हैं। कोई प्यारा कमेंट आप लोग अवश्य छोड़ के जाइए, कोई सवाल ही छोड़ के जाइए हमारे लिए, जिससे मैं उनको खोजूं और आपके लिए अगली वीडियो में उसका उत्तर दे सकूं या कमेंट बॉक्स में उसका उत्तर आपको दे सकूं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। और जाते जाते एक और निवेदन, क्लास को आप लोग शेयर ज़रूर करिए अपने मित्रों के साथ और एक लाइक अवश्य दबाइए, लाइक का बटन अवश्य दबाइए और क्लास को पूरा देखिए हमेशा। तो चलिए आज की क्लास के लिए बस इतना ही। नमस्कार, टाटा, गुड बाय। मिलते हैं कल की क्लास में।